गर्मियों की छुट्टियों में आरव और सिया अपने दादा जी के गाव आते हैं एक शाम दादा जी उन्हें एक प्राचीन खजाने की रहस्यमी कहानी सुनाते हैं जो गाव के पास के जंगल में छुपा हुआ है दादा जी कहते हैं जंगल में एक खजाना छुपा है जो अपार शक्ती और घ्यान देता है अगले दिन वे साहस करके खजाने की खोज में जंगल की और निकल पड़ते हैं जंगल में उन्हें अजीब घटनाओं और आवाजों का सामना करना पड़ता है लेकिन वे डरे नहीं और आगे बढ़ते रहे अचानक उन्हें एक छुपा हुआ दर्वाजा दिखाई देता है दर्वाजे पर एक पहली होती है जिसे वे मिलकर हल करते है दर्वाजा खुलता है और अंदर उन्हें एक चमकता हुआ पथर मिलता है वे पत्थर को गाव में वापस लाते हैं पत्थर की शक्ती से गाव में खुशाली आ जाती है